नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं News18 Urdu. News18 Urdu के Social Media पेज पर आपको लेकर हाजिर हुए हैं। आज के दिन बड़ा अहम है और अहम इसलिए भी है कि मध्य प्रदेश के हज यात्रियों की आज़मीन हज की आज से परवाज़ शुरू हो गई। इंदौर एम्बार्केशन पॉइंट से एक सौ सैंतीस आज़मीन हज चले गए हैं। भोपाल एम्बार्केशन पॉइंट से सात जून से फ्लाइट शुरू होगी। मध्य प्रदेश की अगर बात करें, जमीयत उलमा सद्भावना मंच के तमाम लोग यहाँ पर मौजूद है जो आज़मीन हज का इस्तकबाल कर रहे हैं और ये दुआ की जा रही है कि जब ये लोग वहाँ पर पहुँचे उस मुक़द्दस सरज़मीन पर तो हिंदुस्तान की जो है खुशहाली के लिए, तरक्की के लिए दुआएं की जाए। यहाँ पर आज़मीन हज हमारे साथ मौजूद, उनसे भी बात करेंगे और सद्भावना मंच के ज़िम्मेदारों से भी बात करेंगे। ये कितना ख़ास मौका है कि अल्लाह ने आपको ये जो है अपने घर की ज़ियारत के लिए बुलाया।
ज़िंदगी में बहुत अच्छा मौका है, हम जा रहे हैं हज करने के लिए। सबसे बेहतर ज़िंदगी में मुबारक है हमारा हज।
सबसे ख़ास मौका है क्योंकि हज़ारों लोग फॉर्म भरते हैं, फिर चंद लोगों को मौका मिलता है।
जी देखिए, मैं तकरीबन दस सालों से फॉर्म भर रहा था, लेकिन इस बार अल्लाह की जानिब से हमारा इंतखाब हुआ है, तो हम यही दुआ करेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे सफ़र को आसान करे, कबूल करे और हमारी ये साथ ही दुआ रहेगी कि तमाम जितने भी लोग इस दुनिया से जा रहे हैं अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और सबको अपने घर के दीदार के लिए कबूल फ़रमाए।
सबको दीदार के। और फिर जो वो मुक़द्दस मकाम जिसका हम नमाज में नाम लेते हैं, रुख मेरा खाना काबा की तरह, आप लोग वहाँ पहुँचेंगे, खाना काबा सामने होगा, फिर क्या मंजर होगा?
बस मंज़र ये होगा कि अल्लाह से जो जो मांग सकते हैं मांग लें और दुआएं करें मुल्क के लिए भी और सबके लिए, हमारे बुज़ुर्गों के लिए, और अल्लाह ताला सबका हज कबूल फरमाए, बस यही दुआ रहेगी।
सबका कबूल फरमाए। नासिर भाई, कितने सालों से अरमान था कि अब अल्लाह अपने घर की बुला लिया।
सब कई सालों से अरमान था कि अल्लाह ताला अपने घर बुलाए और उसका करोड़ा मरतबा शुक्र है कि उसने बुलाया। वो हमारी खुशकिस्मती है और हमारी ये दुआ है कि जिस तरह अल्लाह ताला ने हमें बुलाया है इस तरह तमाम लोगों की ख्वाहिश को पूरी करे और दीदार रसूलुल्लाह और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और काबे की दीदार करें और हर साल मतलब लोग ज़्यादा से ज़्यादा हज जाएँ और हम यही दुआ करते हैं कि हम साथ खैरियत के जाएँ और पूरे अरकान पूरे हों और हमारा मुल्क के लिए और अपनी कौम के लिए और दुनिया के लिए अमन सुकून इत्तेफाक की दुआ करेंगे।
अमन सुकून इत्तेफाक की दुआ। और भोपाल की जब हम बात करते हैं तो गंगा जमुनी तहजीब की बात होती है। और आप देखिए कि जो है हज यात्री जा रहे हैं और यहाँ पर हमारे सरदार जी भी हैं, हमारे महेंद्र शर्मा जी भी हैं, गुरुचरण जी भी यहाँ पर अरोड़ा जी भी मौजूद हैं, सारे लोग मौजूद हैं। ख़ास तरह का हमें वो रंग दिखाई दे रहा है जो दुनिया में कहीं और देखने को नहीं मिलता।
सब धर्म सद्भावना की मंच से पहले मीडिया को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ और जो व्यक्ति भी जो हज करने जा रहा है अल्लाह ताला से निवेदन करे कि भारत विश्व गुरु बने और सबको रोटी कपड़ा मकान मिले, यही बोलकर मैं अपनी बात को विराम देता हूँ।
क्या ख़ास जो है दुआओं के साथ रवाना करना है?
हमारे भाई हज पे जो जा रहे हैं उनके लिए ये दुआ करेंगे कि हज करके अपने ठीक ठाक अपने घर में पहुँचे और हमारे लिए भी दुआ करके आए कि हमारे परिवार की सुख शांति, हमारी तंदुरुस्ती लिए और हमारे मुल्क के लिए और आगे बढ़े हमारा मुल्क, यही दुआ करके आए। इतनी कहते, इतना कहता हुआ मैं धन्यवाद करता हूँ।
जी, आपको एक अरमान कब से था कि ऊपर वाला आपको अपने घर की ज़ियारत के लिए बुला ले?
मेरा अरमान तो मेरा ख्याल है जब से मैंने होश संभाला है तब से ही है कि हम लोग हज ज़रूर करें, क्योंकि ये मुक़द्दस सफ़र है और उसी तरफ हम लोग रुख करके नमाज़ पढ़ते हैं। तो आज जब हमारे सामने वो हज होगा और मदीना होगा, म-, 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 मक्का और मदीना होगा, तो उसकी क्या कैफियत होगी वो हम आपसे क्या बयान कर सकते हैं। और हम अपने लिए, अपने वतन के लिए, तमाम दुनिया के लिए हम यही दुआ करते रहेंगे कि हमेशा हमेशा सब लोग मिल के रहें, जुल, मिलजुल के रहें, आपस में भाईचारे से रहें और देश खूब तरक्की करे। और जितने भी लोग हैं, मुसलमान भाई और बहनें, और दुनिया में जो जो लोग जहाँ जहाँ भी अपने अपने मुक़द्दस सफ़र में जाना चाहते हैं, सब अपने अपने मज़हब के एतबार से अपने अपने मुक़द्दस सफ़र को, को पूरा करें। और हम लोग भी जो जा रहे हैं हाजी लोग, हम लोग भी अपना अपना जितना अरकान पूरे करके अच्छी तरह से आएँ और उसमें किसी किस्म की कोई कमी ना रहे। और अल्लाह पाक से हमेशा हमेशा सब लोगों के लिए दुआ करते रहेंगे, जितने मुस्लिम और मुसलमान हैं और हमारे हिंदू भाई हैं, सिख भाई हैं, ईसाई भाई हैं, सबको अल्लाह पाक आपस में मिलजुल कर रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।
जी, ख़ास मौका है।
मैं सभी हज यात्रियों को शुभकामनाएं देता हूं और सभी से निवेदन करता हूं कि हमारे हिंदुस्तान के लिए वहां पर मक्का मदीना में जाकर देश की सुख समृद्धि, अमन व अमान और देश की तरक्की के लिए दुआ करें।
जी जी, यकीनी तौर पर जब देश तरक्की करेगा, खुशहाली होगी तो सबकी खुशहाली होगी और यही सबका अरमान भी होता है।
यही मेरी शुभकामनाएं।
जी जी, बेशक इस, इस्लाम में इस्लाम में हमारे मज़हब में तो हमारे हमारे देश की इज्जत करना, उसके लिए अच्छा सोचना, उसके लिए दुआ करना, ये हमारे ईमान का जुज़ है। मुसलमान इस पर अमल पैरा रहते हैं। और आज हम एक मुक़द्दस सफ़र पर जा रहे हैं, इंशाअल्लाह तरजीही तौर पर इस सिलसिले में दुआएं करेंगे। अल्लाह ताला हमारे हालात भी दुरुस्त करे, हमारे मुल्क के हालात भी दुरुस्त करे और पूरी कौम को मुत्तहिद रखे। और जहाँ जो बुराइयाँ पैदा हो गई हैं अल्लाह ताला उन उनसे उनको जल्द से जल्द दूर फरमा दे।
जी, फिर यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो है बोहरा समाज के लोग भी जो है वो कल ही उनका पहला जो है काफिला यहाँ से रवाना हो गया मुकद्दस सफ़र के लिए। इंदौर से आज रवाना हुआ। भोपाल के लोग जो है सात तारीख को रवाना होंगे। अभी देख रहे हैं कि रूपरवर मंदिर तमाम लोग जो है उनको रोज जो है रवाना कर रहे हैं जो अल्लाह का मेहमान है।
हाँ, माशाअल्लाह ये मुबारक अय्याम है और अनकरीब हज का मौके उन लोगों को नसीब होने वाला है जिन जिनके खुदा ने नाम चुन लिए हैं अपनी बारगाह में उस मुक़द्दस जगह पर हाज़िरी के लिए। तो उन सबको दिली मुबारकबाद पेश खिदमत है और दुआ की अर्ज़ की गई है और खुदा उनके दुआओं को कबूलियत अता करे, उनके अरकान और उनकी इबादत को कबूल फरमाए और उसके नतीजे में पूरी दुनिया में बिलखुसूस हिंदुस्तान में अमन और कायम फरमाए, आपस में भाईचारगी रहे और वतन अज़ीज़ खूब तरक्की की मंजिलों पर गामज़न रहे।
यकीनी तौर पर यहाँ पर जो है मैं आपको बता दूं कि आज जहाँ पर आज़मीन हज को रुखसत करने की किया रही है, उनका इस्तकबाल किया जा रहा है। और एक ख़ास बात यह कि जो लोग ट्रेन हादसे में जिनकी मौत हुई है, जो बड़ी दर्दनाक हादसा हुआ है, उनके लिए भी यहाँ पर जो है ताज़ियती मीटिंग की गई और हुकूमत हिंद से उसके जहाँ पर जाँच के मुतालबा किया गया। वहीं पर आज़मीन हज को जो है किराए में जो फ़र्क है उसको लेकर भी जो है नाराज़गी का इजहार किया गया। हाजी साहब, आप लोगों ने क्या इस मौके पर तय किया?
देखिए, हमारे मुल्क हिंदुस्तान से बहुत बड़ी तादाद में हज करने के लिए लोग जाते हैं। हम हाजियों से तो यही कहेंगे कि जो भी रास्ते की तकलीफ़ें हों उस पर सब्र करें तो इंशाअल्लाह ताला उनको बड़ा अजर मिलेगा। लेकिन साथ ही हम भारत सरकार और सऊदी हुकूमत से और हज कमेटी से मांग करते हैं कि इस मरतबा हाजियों को बहुत तकलीफ़ें हुई, क्लियर मामला नहीं था, किराए का बहुत फ़र्क पूरे मुल्क के अलग अलग एयरपोर्टों से था, तो इस पर एक कमेटी बननी चाहिए और जांच की जाना चाहिए कि बद इंतज़ामिया क्यों हो रही हैं। तो हम भारत सरकार से और हज कमेटी से मांग करते हैं कि आला सतही कमेटी बनाए। इसी की तरह एक रेल का हादसा जो हमारे मुल्क में हुआ, जो आज़ादी के बाद का जो मालूमात आ रही है कि सबसे बड़ा हादसा है, इस पर हम लोग इस हादसे के ऊपर जो मरने वाले हैं, लवाहिकीन हैं, बीमार हैं, उनके लिए और उनके वारिसान के लिए सब्र की तलकीन करते हैं और खिराज अकीदत पेश करते हैं, श्रद्धांजलि पेश करते हैं और भारत सरकार से मांग करते हैं इस मौके पर कि भारत सरकार जो रेल डिपार्टमेंट स्पीड को बढ़ाने में लगा हुआ है, स्पीड को बढ़ाने के बजाय तहफ़्फ़ुज़ की तरफ ज़्यादा ध्यान जाना चाहिए ताकि आइंदा कोई ऐसा सानहा, ऐसा कोई वाक़या न हो सके।
ऐसा आपने देखा कि यहाँ पर जो है आज सद्भावना मंच में मध्य प्रदेश जमीयत उलमा के जरिए जो है आज़मीन हज का इस्तकबाल किया, क्योंकि आज़मीन हज का मध्य प्रदेश से आज से जाने का सिलसिला शुरू हो गया और तमाम लोग यही दुआ कर रहे हैं कि मुल्क जो है खुशहाल रहे, तरक्की रहे, इत्तेहाद और इत्तेफाक का मामला बढ़ता रहे। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। कल फिर किसी और टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए टीम के साथ मैं आलम दीजिए इजाज़त।